अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel kitchen with Nasim में आपका स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ smoky flavor वाले चिकन कबाब की रेसिपी। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने जो थाई का और लेग का पीस होता है ना, उसमें से बोन निकाल के वो भी हमने लिए हैं चिकन, और जो बोनलेस होता है ना चेस्ट वाला, वो भी हमने लिए हैं। ये वन के जी है और Oil है। और यह मसाले में, मसाले powder में हमने लिए हैं ब्लैक पेपर powder, Salt है taste के अकॉर्डिंग, होममेड Garam masala है, Chicken Kebab Masala है जो बाज़ार में मिलता है, हल्दी है, रेड चिल्ली है और Dhaniya powder है। और यहाँ हमने टू tbsp butter लिए हैं। और यहाँ हमने एक मीडियम साइज़ का ऑनियन को इस तरह से बड़े-बड़े चॉप करके लिए हैं। और यह हमने स्टिक लिए हैं, आप चाहो तो यूज़ कर सकते हैं, बिना स्टिक के भी बना सकते हो। और रेड चिल्ली, Green chilli, अदरक, लहसुन और धनिया, Pudina, ये हमने लिए हैं। और ये बड़े मज़ेदार कबाब बनते हैं, आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो ये देखिए, चिकन को मैंने इस तरह से चॉपर में डाल दी हूँ। उसके साथ हम डालेंगे ginger garlic, green chilli, red chilli इसमें ऐड करेंगे और इसको पीस के लेंगे। फ्रेंड्स, मेरे पास चॉपर है इसलिए मैंने पीसी हूँ। आप अगर कीमा लेकर आते हो चिकन का और ये मसाले उसमें पीस के ऐड कर सकते हो। तो ये देखिए, मैं चॉपर में पीस रही हूँ क्योंकि मेरे पास था तो मैं इसलिए कीमा नहीं लेकर आई हूँ, डायरेक्ट मैं चिकन ला के इस तरह से आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ऑनियन डालने के बाद हम इसमें और पीस के लेंगे। तो ऑनियन थोड़े से बारीक हो गए, उसमें हम ये powder वाले मसाले ऐड कर रहे और ये हमने कोरिएंडर और मिंट भी इसमें ऐड किए हैं और butter ऐड किए हैं, हाफ Lemon ऐड करेंगे और Salt, ये सारी चीज़ें डाल के इसको अगेन हम अच्छे से पीस के लेंगे, एकदम बारीक, एकदम बारीक भी नहीं पीसेंगे, थोड़ा थोड़ा दरदरा रखेंगे ताकि जो चिकन कबाब हम बना रहे उसमें ना चिकन का एक बाइट अच्छे से आए। तो ये अच्छे से पीस लिए हमने। ये देखिए, मज़ेदार हमारा जो कबाब का batter है ना, मस्त से रेडी हो गया है। तो चलिए इसमें से ये मैं ब्लेड को निकाल देती हूँ। और I hope ये मेरी रेसिपी आपको पसंद आई होंगी। और मैं कोशिश करूँगी कि जो मैं Ingredients जो भी मेरी रेसिपी में मैं डाल रही हूँ वो मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँ, और आप ज़रूर चेक करना डिस्क्रिप्शन, तो आपको वहाँ पे सारे Ingredients मिल जाएंगे कि क्या-क्या मैं इसमें ऐड करी हूँ, डाली हूँ। तो ये देखिए, थोड़े से हमने मिंट और कोरिएंडर को बारीक चॉप करके इसमें ऐड किए हैं। इसको अच्छे से मिला लेंगे और इसमें भी मेन जो हमारा फ्लेवर है चिकन का अप है, चिकन कबाब का।
इसको अच्छे से एक बाउल की शेप में करेंगे ताकि जो हम कोयले को जला के इसमें smoky flavor के लिए बाउल रखने वाले। तो ये देखिए मैं इसमें एक स्टील की वाटी रखूँगी और इसमें थोड़ा सा हम घी Oil डाल के इसको ढक के रख देंगे। एक घंटे के लिए हमने रख दिए थे और हमारा जो batter है वो भी अच्छे से रेडी हो गया है और इतना अच्छा फ्लेवर इसमें आता है smoky का। तो ये देखिए मैं स्टिक के, के साथ बना रही हूँ। छोटे छोटे साइज़ के बना सकते हो, बड़े साइज़ के बना सकते हो या हाथ से भी बना सकते हो या फिर स्टिक के साथ बना सकते हो। और जो मन चाहे वो शेप इसमें आप बना के कबाब रेडी हो सकते हैं। और ये batter को मैं थोड़ा सा रख दूँगी और थोड़ा सा इसमें कबाब बना के आपके साथ शेयर करूँगी। तो पहले छोटे साइज़ के कबाब बना के मैं इसको फ्रिज में रख दूँगी। और आपके साथ जो मैं शेयर करूँगी ये बड़े साइज़ के हाथ से बनाए हुए कबाब शेयर करूँगी। तो चलिए इसको रखती हूँ और अगेन अभी मैं बड़े साइज़ के कबाब बना रही हूँ। तो चलिए ये रेसिपी को आप मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। और I hope मुझे लगता है कि आपको पसंद आएंगी। <laughs> तो फ्रेंड्स अगर कोई भी मिस्टेक है तो मुझे ज़रूर कमेंट में बताइए ताकि वो मैं नेक्स्ट टाइम वो मिस्टेक को दोहराऊँ नहीं। तो चलिए यहाँ Oil गर्म हो गया है तो मैं इसको ना चिकन को इस तरह से रोल को अच्छे से और एक बार प्लेट में रोल कर लूँ और फिर इसमें Oil में ऐड करूँ। आप शैलो फ्राई, ड्राई फ्राई दोनों कर सकते हो। तो ये देखिए अब इसको हम साइड चेंज करेंगे। सारे साइड को हम ब्राउन कलर तक कुक होने तक इसको अच्छा कलर आने तक कुक करेंगे। और ये इतनी सॉफ्ट, इतने मज़े के कबाब बन के रेडी होते हैं ना, लाइक रेस्टोरेंट के तरह इसका टेस्ट आता है, smoky flavor. तो ये देखिए डिश आउट करते हैं और इसका फाइनल लुक दिखाते हैं और एक आपको तोड़ के दिखाते हैं कि कितने सॉफ्ट और कितनी इजीली टूट रहे हैं। देखिए और बहुत यम्मी बने थे। चलिए फिर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।